तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ज्यादा टेश्टी और हेल्दी और डिलिशस भी स्नैक्स जो बस पांच मिनट में बनके तयार हो जाता है और खाने में तो यह बहुत ज्यादा डिलिशस लगता है तो यह भी हमने एक मिक्शिंग बॉल ले लिया है अब इसमें डालेंगे एक कप बेसन यह ग्राम में 125 ग्राम के करी बेसन लिया है यह हमने यह हमने बेसन को पहले से चान लिया था फिर उसी बेसन में डालेंगे बेसन का हाफ कप सूजी मोटी वाली फिर इसमें डालेंगे उसी कप से एक कप पानी डाल देंगे और डालने के बद सारे बैटर को अ अब इसमें डालेंगे टेस्ट कोड़िंग नमक, हाफ टीस्पून जीरा, हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर, अब जीरा की जगए अजवाइन भी डाल सकते हैं, अगर नहीं है अवलेबल है तो इसको भी डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे, फिर टेस्ट कोड़िंग हर इम अगर आपको पसंद है तो जरूर डाले, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यह मिक्स हो चुका है, बैटर बनके तयार हो चुका है, दस मिनट के लिए रख देंगे, जिसे की सूजी हमारी फूल जाए, तो यह भी हमने से 10 मिनट हो चुके, तो चेक कर लेते हैं, यह फिनेस होता है, वो बिल्कुल खतम हो जाता है, तो यह भी हमने पैन ले लिए, तड़का पैन, इसमें बिल्कुल थोड़ा सा ओयल डालेंगे, फिरिस में डालेंगे, फिरिस में डालेंगे राइस को अच्छे से क्रैकल होने देंगे, फिरिस में जो हमने बैटर बना के यह आप देख सकते हैं, बिल्कुल ड्राय हो चुका है इसका मतलब यह अच्छे से पक चुका है, इसको पलट देंगे, यह देखें कितना प्यारा सा कलर आया है। बहुत ही जाद़ क्रिस्पी हो चुका है, एक साइड से दूसरी साइड भी क्रिस्पी कर लेंगे, आप चाहे तो चैनल को सस्क्राइब भी करिएगा और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिएगा जिसे की आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती थे ती ये देखिए भी दोनों साइट बढ़िया से क्रिस्पी हो चुका है स्नैक्स बनके त्यार हो चुका है अब इसको सर् के दो मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें कुक कर लेना है तो ये भी दो मिनट हो चुके हैं अब हम इसको सर्फ कर लेंगे बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ज्यादा हेल्दी भी होता है बिल्कुल बहुत कम ओल में बनके त्यार होता है और घर के बेसिक इंग्रिडेंस से बनके त्यार हो जाता है यह भी हम आपको कट करके भी दिखाते हैं यह देखे बहुत ही ज्यादा सौफ्ट और स्पॉंजी बनके त्यार हुआ है और बहुत ज्यादा टेस्टी लगता है खाने में अंदर तक भी आप देख सकते हैं अच्छे से यह खाने में तो बहुत ज्यादा डिलिश। लगता है बहुत हलिवी होता है आप भाश्चों करें एक एक लाइक जरूर करेगा जिसे कि हमको भी थोड़ा अच्छा लगेगा आपके लिए और भी अच्छे नई वीडियोग रेसिपी लेके आते रहेंगे थैंक यू फोर वाचिंग कर फिर मिलते एक नए रेसिपी के साथ